हेलो एंड वेलकुम दोस्तों स्वागत आपका फिर से मेरे चैनल पे तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सैमसंग के उन डिवाइस के बारे में जिनकों की वन यूई 2.5 का अपडेट देखने को मिलेगा तो इस लिश्ट में काफी सारे डिवाइस के नाम ए सब्सक्राइब कर दीजिए सादमें बैल आगन को प्रेस कीजिए और आज की इस वीडियो को टार्गेट हम लोग रखते हैं 40 लाइक मुझे पता है ज़रूर से कंप्लीट कर देंगे तो दोस्तों चले इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों जो सबसे बैले डिवाइस दिये गी हैं इस लिस्ट में वो सैमसंग की S-Series के हैं जो की सैमसंग का S10, S10 Plus और S10e और सैमसंग का S10 5G इसका लाइटर वेरियंट जो की सैमसंग का S10 Lite है इन सबी डिवाइस में भी आपको One UI 2.5 का जो अपडेट है वो बहुत डिवाइस का जो अपडेट है वो अग्ले जो डिवाइसेज नग का S9 और S9 Plus और ये वेर गाको ये or सैमसंग का One UI 2.5 का जो update है वो roll out कराएगा इन दोनों ही devices के लिए क्योंकि काफी बड़ी good news है Samsung की S9 और S9 Plus users के लिए अगले जो devices हैं लिष्ट में वो Samsung की Note series के हैं जो की Samsung का Note 10 Plus 5G Note 10 Plus Note 10 5G और Samsung का Note 10 Note 10 Lite और Samsung का Note 9 इन सभी Note series के devices में भी आपको One UI 2.5 का जो update है वो बहुत जल्द देखने को मिल जाएगा और जो Samsung का Note 9 डिवाइस है इसमें भी आपको One UI 2.5 का जो update है वो देखने को मिल जाएगा और यह officially confirm भी हो चुक है और Samsung इस old flagship डिवाइस में भी आपको One UI 2.5 का जो update है वो roll out कराने वाला है जो कि काफी अचे good news है Samsung के Note 9 डिवाइस के users के लिए अगले जो डिवाइस हैं इस लिष्ट में वो Samsung के foldable devices हैं जो कि Samsung का Z Flip 5G Galaxy Fold 5G और Galaxy Fold इन सभी डिवाइस में भी आपको One UI 2.5 को जो update है वो बहुत जल्द देखने को मिल जाएगा और इनका जो update है वो भी confirm हो चुका है दोस्तो इस लिष्ट में से Samsung के A-series के devices को remove कर दिया जो कि पहले बताया जारा था कि Samsung के A-series के devices में भी आपको One UI 2.5 का जो update है वो देखने को मिल जाएगा लेकिन इस लिष्ट में से Samsung ने उन devices को remove कर दिया और बताया ये भी जा रहा था कि जो Samsung के A-51 और Samsung के A-71 device है इनमें भी आपको One UI 2.5 का जो update है वो देखने को मिलेगा लेकिन इस लिष्ट में से Samsung के A-series के काफिसरी devices को remove कर दिया है और अभी भी chances हैं कि Samsung अपने A-series के कुछ devices में One UI 2.5 का जो update है वो rollout करा सकता है दोस्तो ये थे Samsung के कुछ devices जिनमें की One UI 2.5 का जो update है वो देखने को मिलेगा और इस लिष्ट में Samsung फ्यूचर में भी कुछ devices को add कर सकता है तो दोस्तो आज की स्विडम बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो च्छे लोगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजट करें हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर जीजिए सानर बेल आइकन को प्रेस कीजिए तो दोस्तो तब तक के लिए गुडबाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में